दोस्तों, मैथ, रीजनिंग, जीके और सरकारी जॉब से रिलेटेड कोई भी वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को इस रेड वाले सब्सक्राइब बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबाना मत भूलें, जिससे आपको मिले हमारे सारे अपडेट सबसे पहले।
हे दोस्तों नमस्कार, मैं आर्यन जायसवाल आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Dear Guruji पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। आज 31 अगस्त है और आज के प्रैक्टिस सेट है। इसके अलावा जो भी प्रैक्टिस सेट मैंने पीछे डाल रखे हैं चैप्टर वाइज या आपके मॉडल पेपर से जो भी प्रैक्टिस सेट मैंने डाल रखे हैं, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप पीछे जा कर के या प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर जाके देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसका जो pdf है आपको मैं प्रोवाइड करवा देता हूँ अपने telegram group पर। तो जितने भी लोग अभी telegram group से नहीं जुड़े हो, जा कर के हमारे telegram group से जुड़ जाओ, वहाँ पर मैं आपको इन सब का pdf प्रोवाइड करवा दूंगा। तो यार चलो आज के इस प्रैक्टिस सेशन की स्टार्टिंग करते हैं। और अगर आपने UPSSSC VDO का एग्जामिनेशन देना है, अगर आपने फॉर्म भरा है या उससे रिलेटेड जो भी एग्जामिनेशन में रीजनिंग आते हैं, उन सब के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा, जिससे आपका एक भी क्वेश्चन छूटने ना पाए। मैं सारे क्वेश्चन को आपको यहाँ बताऊंगा और सॉल्व भी करवा दूंगा और आपको कमेंट करके बताना है कि यार कैसा लगा आपको ये सेशन, और प्लीज़ ये भी बता दीजिएगा कि आप इस तरह के और वीडियोस चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 71 से स्टार्टिंग है। यहाँ पर बी ए सी ई जो है उसका संबंध है ओ एन पी आर से, तो जे आई के एम का संबंध किससे होगा? तो यहाँ पर देखेंगे अगर ध्यान से, यहाँ पर क्या है बी ए सी ई है। तो देखा जाए यहाँ पर बी का कोड होता है 2, इसका कोड होता है पहले 1, सी का कोड होता है 3, इसका कोड होता है भाई हमारा 5। इसी तरह अगर हम ओ की बात करें तो ओ का कोड होता है हमारा 15 और एम एन, एन का कोड होता है हमारा 14, फिर पी का कोड होता है 16, उसके बाद आर का कोड होता है हमारा 18, यानी कि 2 1 3 5। यहाँ पर देखा जाए 2 और 15 में प्लस 13 का अंतर है, 1 और 14 में भी प्लस 13 का अंतर है, भाई 13 1 14, और 13 और 3 और 16 में भी प्लस 13 का अंतर है, और 5 और 18 में भी प्लस 13 का अंतर है। मतलब कि सारे हमारे 13 13 प्लस होते चले गए हैं। बी से 13 ऐड करेंगे ओ आ गया, ए में 13 ऐड करेंगे एन आ जाएगा, सी में 13 ऐड करेंगे पी आ जाएगा। उसी तरह अगर हम बात करें जे में, तो जे में अगर हम 13 ऐड करेंगे तो जे का कोड होता है 10, और 10 और 13 हो जाएगा हमारा कितना 23, मतलब पहला आपका आ जाएगा 23 यानी कि डब्लू। इसी तरह आई में अगर हम 13 ऐड करेंगे, आई का कोड होता है 9, 9 में 13 ऐड करेंगे 13 9 22, यानी कि आ जाएगा 22। किसका कोड होता है, वी का कोड होता है। इसी तरह के में हम ऐड करेंगे 13, तो के का कोड होता है हमारा 11, और 11 13 24, 24 किसका कोड होता है, एक्स का, डब्ल्यू वी एक्स। इसके बाद आता है एम, एम का कोड होता है हमारा 13, और 13 में हम 13 ऐड करेंगे तो 26 आ जाएगा, और छब्बीसवां अक्षर होता है हमारा जेड, यानी कि इसका जो पहला ऑप्शन है डब्ल्यू वी एक्स जेड, कहाँ पे है भाई, W V X Z, option number 3 इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 72 है दोस्तों, 122 का संबंध 170 से है, तो 290 का संबंध किससे होगा?
तो चलिए देख लेते हैं 122 से 170 कैसे आया। तो 122 जो आया है वो 11 का वर्ग होता है 121 धन एक कर दिया, हमारा क्या आ गया? 122 आ गया। इसी तरह 13 का वर्ग धन एक कर देंगे तो 170 आ जाएगा। क्या आ जाएगा? तेरह का वर्ग धन, तेरह का वर्ग होता है एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर क्या आ गया? एक सत्तर आ गया। इसी तरह मतलब यहाँ पे था ग्यारह और यहाँ पे था तेरह। इसी तरह यहाँ देखा जाए तो यहाँ पे सत्रह का वर्ग करेंगे दो सौ नवासी आएगा और सत्रह, दो सौ नवासी में एक जोड़ देंगे आपका दो सौ नब्बे आ जाएगा। यानी कि सत्रह के बाद क्या आता है? उन्नीस। देखिए दो अंक का अंतर है तो सत्रह के बाद क्या आएगा? उन्नीस। उन्नीस का वर्ग करेंगे आ जाएगा कितना? तीन सौ इकसठ। उन्नीस का वर्ग कितना होता है? तीन सौ इकसठ होता है और धन एक कर देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन सौ बासठ, यानी कि ऑप्शन फोर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर दोस्तों, दी गई संख्याओं की श्रृंखला में एक संख्या गलत है, उस गलत संख्या का पता लगाओ। तो भाई सत्रह है, उन्नीस है, तेईस है, उनतीस है, तैंतीस है, सैंतीस है, इकतालीस है, इसमें कौन सी संख्या गलत है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर देखा जाए तो जो संख्याएँ हैं सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, तैंतीस, सैंतालीस सैंतीस, इकतालीस में एक तैंतीस नंबर ही एक ऐसी संख्या है जो अभाज, भाज्य संख्या है। और सारी संख्याएँ सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, सैंतीस, इकतालीस सारी हमारी कैसी कैसी संख्याएँ हैं? भाज्य संख्याएँ हैं, अभाज्य संख्याएँ हैं। अभाज्य संख्या क्या होती है? जो अपने आप से कटे और एक से कटे, वो हमारी अभाज्य संख्याएँ होती है और भाज्य संख्याएँ होती है जो अपने आप से भी कटे, एक से भी कटे, इसके अलावा किसी और संख्या से भी कटे, वो हमारी भाज्य संख्याएँ होती है। तो तैंतीस देखिए, ग्यारह तिहाई तैंतीस, तीन से भी कट जाएगा, तीन ग्रहीन तैंतीस, तैंतीस से भी कट रहा है, तो यहाँ पर ये भाज्य संख्या हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन दूसरा जो है तैंतीस ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न सारणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर तार्किक रूप से उपयुक्त विकल्प बताइए। तार्किक रूप से आपको उपयुक्त विकल्प बताना है। भाई पाँच है, सात है, तीन है, तो देखा जाए तो सात और तीन को जोड़ दो, सात धन तीन बराबर होता है क्या? दस, और दस का आधा कर देंगे कितना आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। इसी तरह तीस दस कितना होता है? चालीस, चालीस का आधा करेंगे कितना आ जाएगा? बीस आ जाएगा। यानी कि एक सौ पैंतालीस धन जितना भी करेंगे उसका आधा आएगा पंचानवे, तो पंचानवे का दोगुना कितना होता है? एक सौ नब्बे। कितना? एक सौ नब्बे होता है, मतलब पैंता-, एक सौ पैंतालीस में क्या जोड़ेंगे कि एक सौ नब्बे आ जाए, तो आई थिंक एक सौ पैंतालीस में अगर हम पैंतालीस जोड़ दें तो एक सौ नब्बे आ जाएगा। तो यहाँ पर पैंतालीस धन पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस और पैंतालीस एक सौ नब्बे होगा, एक सौ नब्बे का आधा कर देंगे क्या आ जाएगा? पंचानवे। समझ गए दोस्तों कि हाँ ऑप्शन इसका नहीं दिया गया है, ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, पर इसका पंचानवे ऑप्शन बिल्कुल सही, पैंतालीस ऑप्शन इसका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है। यहाँ पर भी वही जो क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको लाना है, कैसे लाना है भाई देख लेते हैं। तो यहाँ देखा जाए ये तेरह का वर्ग है, ये बारह का वर्ग, ये तेरह का वर्ग है, ये बारह का वर्ग है, ये सत्रह का वर्ग है, ये ग्यारह का वर्ग है, ये चौदह का वर्ग है, और ये हमारा किसका वर्ग है? इक्कीस का वर्ग है। भाई तेरह बारह सत्रह ग्यारह चौदह इक्कीस, और यहाँ पर ये आठ का वर्ग, नौ का वर्ग और पंद्रह का वर्ग आ गया। और यहाँ पर बत्तीस है, पैंतीस है, तो देखा जाए तो ग्यारह, तेरह और आठ को ऐड करो, ग्यारह, तेरह और आठ को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? बत्तीस, क्योंकि ग्यारह आठ होता है हमारा, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस और तेरह बत्तीस, और बारह चौदह और नौ को ऐड करो, बारह और नौ होता है हमारा इक्कीस, इक्कीस और चौदह होता है पैंतीस, यानी कि इनको जोड़ने पे पैंतीस आ गया। अब सत्रह और इक्कीस और पंद्रह को ऐड करेंगे, सत्रह इक्कीस और पंद्रह को ऐड करेंगे तो सत्रह इक्कीस और पंद्रह, यानी कि इक्कीस पंद्रह हो गया हमारा पाँच एक छः छत्तीस, छत्तीस और सत्रह हो जाएगा हमारा तिरपन। तो ऑप्शन नंबर इसका पहला तिरपन बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन एक इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, देखिए इस तरह क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूं कि एक घड़ी में चार बजकर तीस मिनट का समय दिखा रहा है, यदि मिनट की सुई पूर्व दिशा की ओर है तो घंटे की सुई की दिशा क्या होगी। तो देखिए इसका अगर हम फिगर बनाएंगे, चार बजकर तीस मिनट दिखा रहा है भाई, चार बजकर तीस मिनट दिखा रहा है। देखिए घड़ी में चार बजकर तीस मिनट, यहाँ पर छः होता है और यहाँ पर पाँच होता है, यहाँ पे चार होता है, तो चार बजकर तीस मिनट कुछ इस तरह से बजेगा हमारा, चार बजकर तीस मिनट। तो जो हमारी ये कौन सी सुई भाई, मिनट की सुई पूर्व दिशा है, मिनट की सुई ये वाली होगी जिसमें इसमें मार्क मैं कर रहा हूँ, ये हमारी मिनट की सुई हमारी कौन सी दिशा दिखा रही है, पूर्व दिशा दिखा रही है। तो ये कौन सी घंटे की सुई की कौन सी दिशा होगी, मतलब ये पूर्व है तो ये पश्चिम होगी। ये क्या हो जाएगा, ये अगर पूर्व है ये पश्चिम हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा दक्षिण और ये हो जाएगा हमारा उत्तर, यानी कि उत्तर और पूरब के बीच में, ये देखिए उत्तर और पूरब में है तो यहाँ का इसका ऑप्शन कौन सा, तीसरा ऑप्शन यानी कि उत्तर पूरब सही हो जाएगा। आई आई होप आपको समझ में आ जाए आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, एक समूह में सात व्यक्ति अंग्रेजी बोल सकते हैं, पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं और छः व्यक्ति पंजाबी बोल सकते हैं। समूह में केवल एक व्यक्ति तीन भाषाएं बोल सकता है, दो व्यक्ति केवल दो भाषाएं बोल सकता है। समूह में कुल कितने व्यक्ति हैं? तो यहाँ पर देखिए इसका फिगर अगर वेन डायग्राम बनाएंगे तो माफ़ कीजिएगा मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ और वेन डायग्राम यहाँ पर आपको बना के दिखा देता हूँ। एक समूह में क्या कह रहे हैं भाई, सात व्यक्ति अंग्रेजी बोल सकते हैं, तो एक समूह बना लेते हैं जिसमें सात व्यक्ति क्या बोल सकते हैं, अंग्रेजी और बोल सकते हैं, और पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं, पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं। आगे कह रहा है छः व्यक्ति पंजाबी बोल सकते हैं। इन समूह में केवल एक व्यक्ति तीन भाषाएं बोल सकता है, केवल एक व्यक्ति है ना, मतलब यहाँ पर ऐसे कुछ बन जाएगा और यहाँ पे कुछ ऐसे आ जाएगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा, ये होगा ऐसे। अगर हम इसको फिगर बनाएंगे ऐसे तो यहाँ पर ये जो छोटा वाला पोर्शन जहाँ पे अभी मैंने एक लिखा, वो एक व्यक्ति क्या बोल सकता है, तीनों भाषाएं, ये जो एक वाला है ये तीनों भाषा बोल सकता है। समझ गए दोस्तों, इसको मैं भी हटा देता हूँ। एक व्यक्ति तीनों भाषा बोल सकता है और फिर कह रहा है दो व्यक्ति दो भाषा बोल सकते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। फिर कह रहा है आगे दो व्यक्ति केवल दो भाषाएं बोल सकते हैं और, और दो व्यक्ति केवल दो भाषाएं बोल सकते हैं। समूह में कुल कितने व्यक्ति हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ये मिटा देते हैं सात को, अभी मैं आपको क्लियर करके बता देता हूँ समूह में कुल कितने व्यक्ति आएंगे। देखिए यहाँ पर मैंने बोला है कि कुल सात व्यक्ति अंग्रेजी बोल सकते हैं। सात व्यक्ति में से दो व्यक्ति तो हमारे यहाँ चले गए, एक व्यक्ति यहाँ आ गए, मतलब कि यहाँ पे चार। अगर इसको अंग्रेजी वाला पोर्शन मानेंगे तो ये चार हो गया, चार दो छः एक सात। फिर कह रहा है पंद्रह व्यक्ति आप क्या बोल सकते हैं, हिंदी बोल सकते हैं। पंद्रह व्यक्ति क्या बोल सकते हैं, हिंदी बोल सकते हैं, यानी कि पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं। तीन तो यहाँ पर है ना, ये देखिए तीन व्यक्ति तो हमारे अंदर अंदर आ गए, तो यहाँ पर पंद्रह दो तो पंद्रह सॉरी पंद्रह व्यक्ति बोल सकते हैं, तो तीन अगर घट गया तो कितना बचेगा, बारह, बारह तीन क्या हो गया, पंद्रह हो गया। इसके अलावा कह रहा है पाँच सात व्यक्ति क्या बोलते हैं, कितने व्यक्ति, छः व्यक्ति पंजाबी बोल सकते हैं, छः व्यक्ति पंजाबी बोल सकते हैं। तो देखिए दो जो पंजाबी वाला पोर्शन है तो वो यही वाला पोर्शन तो है, और इस पोर्शन में सिर्फ एक यहाँ कॉमन दिख रहा है, तो यहाँ के यहाँ पे कितने आ जाएंगे, पाँच आ जाएंगे। तो ये हमारे पंजाबी हो गए, ये हमारे हिंदी हो गए, ये हमारे क्या हो गए, अंग्रेजी हो गए। अब बताना है कि कुल कितने व्यक्ति यहाँ पर हैं। तो देखिए चार दो छः, चार दो छः एक सात बारह और चार दो छः एक सात, सात पाँच बारह और बारह और बारह कितना हो जाएगा, चौबीस। सबको जोड़ लीजिए भाई, चार दो छः एक सात, सात पाँच बारह, बारह बारह कितना हो गया, चौबीस। यानी कि यहाँ पर ऑप्शन जो दूसरा है वो सही हो जाएगा। अगर आपको वेन डायग्राम देखना है तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे कर लीजिए और उसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो उसी तरह इसका कुछ वेन डायग्राम बनेगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, एक परीक्षा में पांच छात्र A B C D E उपस्थित हैं। यदि सी को बी से पाँच अंक कम मिले, डी को बी से दस अंक अधिक मिले, ए को बी से बीस अंक कम मिले हैं, तो यहाँ पर ए को कितने अंक मिलेंगे? तो इसको भी थोड़ा सा आपको समझाना पड़ेगा अच्छे से, तो मैं यहाँ पर समझा देता हूँ आपको। भाई कह रहा है आखिरी में बी, लास्ट में ये लाइन कही ना, बी को कुल चालीस अंक मिले हैं, यानी कि बी को कितने अंक मिले हैं, चालीस। तो हम बी बराबर लिख देंगे क्या, चालीस अंक लिख मिले ना। सी को अगर हम सी की बात करें तो देखो क्या कह रहा है, सी को बी से, ये लाइन पकड़िएगा, सी को बी से चालीस पाँच अंक कम मिले हैं, यानी कि पाँच अंक कम मिले हैं, तो सी को कितने मिलेंगे, पैंतीस मिलेंगे, पैंतीस मिलेंगे ना। उसके बाद कह रहा है डी को बी से दस अंक अधिक मिले हैं, डी को जो है बी से दस अंक अधिक मिले हैं, तो डी हमारा कितना हो जाएगा, चालीस दस पचास हो जाएगा भाई, बी से तुलना किया जा रहा है ना। उसके बाद फिर कह रहा है दस अंक अधिक मिले हैं और ए से बीस अंक कम मिले हैं, यानी कि ए से इसके बीस अंक कम है, तो ए के पास कितने अंक होंगे, सत्तर अंक हो जाएंगे ना भाई, ए के पास कितने हो जाएंगे, सत्तर अंक हो जाएंगे। उसके बाद कह रहा है ई को बी से बाईस अंक अधिक मिले हैं। ई की बात करेंगे अगर हम, देखो ई की अगर हम बात करें तो ई हमारा यहाँ पर आ जाएगा। ई की अगर हम बात कर लें तो ई को यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, रुक जाइए एक मिनट रुकिएगा, ई को मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ई को किससे बाईस अंक अधिक मिले हैं, बी से बाईस अंक अधिक मिले हैं। बी मतलब चालीस से बाईस अधिक हो जाएगा, चालीस और बीस और बाईस कितना हो जाएगा, बासठ हो जाएगा। यहाँ पर देखिए A B C D E सबके अलग अलग अंक आ गए हैं। अब क्वेश्चन पूछ रहा है तो ए को कितने अंक मिले हैं, तो ए के अंक तो हमारे यहीं पर निकल के आ गए थे सत्तर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका जो चौथा है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ए को कितने अंक मिले हैं, सत्तर अंक मिले हैं। अगर इसके अलावा बी सी डी ई सारे मैंने निकाल के दे दिए हैं, पीछे थोड़ा सा बैक करके उसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कितने कितने आए हैं वो भी यहाँ पर मैंने जितना देखो मेरे से पॉसिबल हो सकता है उतना मैं समझाने की कोशिश आपको करूँगा, वो आपके ऊपर है कि आप उसको ऑब्जर्व किस तरह से करते हो। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, अच्छा एक झुंड वाला क्वेश्चन आ गया भाई, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है। एक झुंड में कुछ गाय हैं, बैल हैं और 45 मुर्गियां हैं। कुछ गाय हैं और कुछ बैल हैं और 45 मुर्गियां हैं। प्रति 15 जानवरों पर एक ग्वाला रखवाली करता है। बैलों की संख्या गायों की संख्या से दुगनी है। यदि कुल सिरों की संख्या पैरों की संख्या से एक सौ छियासी कम है तो वहाँ कुल कितने ग्वाले हैं? तो यहाँ पर देखा जाए तो इस क्वेश्चन को किस तरह से लगाओगे, ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा। अभी यहाँ पर मैं आपको इसका आंसर दे देता हूँ, क्या बोलते हैं, इसका आंसर जो आएगा छः आएगा। इसके अलावा इसका पूरा हल किस तरह से ये हल होगा, क्योंकि यहाँ पर पॉसिबल नहीं है अभी इसको सॉल्व करना। इसका आंसर अभी छः आएगा, अभी जाने रहो। इसका जो पूरा हल है मैं अपनी हैंड राइटिंग में इसको हल करके अपने पीडीएफ ग्रुप पर, अपने telegram group पर उसका पीडीएफ या उसका इमेज मैं सेंड कर दूंगा। तो बस इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद मैं इसका पूरा हल आपको अपने telegram group पर सेंड कर दूंगा। माफ़ी चाहता हूँ कि यार यहाँ पर मैं अभी समझा नहीं सकता हूँ, या वाइट बोर्ड नहीं है, या इतना ज़्यादा यहाँ पर मैटर यहाँ पर मैं लिख नहीं सकता हूँ, इस वजह से समझाना थोड़ा सा मुश्किल है। पर कोई बात नहीं, मैं इसका पूरा हल आपको पी अपने telegram group पर प्रोवाइड करवा दूंगा। चलिए बयासी क्वेश्चन नंबर पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बयासी है, नीचे दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज हैं? तो यहाँ पर बताना है कुल कितने त्रिभुज हैं। तो चलिए बताते हैं भाई। तो त्रिभुज का भाई सबसे सिंपल फंडा है, पहले देख लेते हैं एक फलक वाले त्रिभुज कितने हैं। तो यहाँ पर एक फलक वाले त्रिभुज कितने हैं, बारह हैं। एक फलक वाले त्रिभुज कितने हैं, बारह हैं। और एक फलक वाले बारह त्रिभुज हैं, दो फलक वाले कितने हैं, आठ हैं। देखो एक फलक वाले बारह कैसे होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये हमारे कितने हो गए, बारह त्रिभुज हो गए। दो फलक वाले हो जाएंगे, दो फलक की अगर हम बात करें तो दो फलक की बात करो, देखो ध्यान से, बारह तो हमने आपको बता दिया, दो फलक देखो ये हमारा दो फलक है, तो एक दो तीन चार, ये हमारा चार ये हो गया। और अगर हम चार और की बात करें तो देखिए ध्यान से, ये हमारा आएगा चौथा, ये आ रहा है पाँच छः सात और आठ। तो एक फलक वाले हमारे बारह हो गए, दो फलक वाले हमारे कितने हो गए, आठ हो गए। इसी प्रकार त्रिभुजों की जो कुल संख्या हो जाएगी बारह और आठ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। समझ गए दोस्तों। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार है बीस, तो ऑप्शन नंबर बीस इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, चार छात्राएं एक चौकोर मेज पर बैठी हैं। चौकोर मेज देखिए यहाँ पर भी मैं इसको थोड़ा अच्छी इसको समझा देता हूँ, ये समझने लायक क्वेश्चन है। चार छात्राएं हैं एक चौकोर मेज, तो इस तरह होता है ना, तो चार छात्राएं चौकोर मेज पर बैठी हैं।
तो मेज के चारों तरफ बैठी हैं। अन-, मंजू अंजू के बाईं ओर बैठा है। भाई जो मंजू है अंजू के बाईं बैठा है ना, तो अगर हम यहाँ पर अंजू को रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, मंजू आ जाएगी। फिर मंजू अंजू के बाईं ओर बैठी है तथा वीणा कमला के दाईं ओर। वीणा जो है कमला के दाईं ओर, मतलब कमला अगर यहाँ बैठी होगी, कमला का दाईं क्या हो जाएगा, ये वीणा हो जाएगा। कमला के दाईं कौन बैठी है, वीणा, क्योंकि कमला देखो इस तरफ मुँह करके बैठेगी ना, तो कमला का जो दायां होगा वो क्या हो जाएगा, आ, कमला का जो दायां होगा आई थिंक ये होना चाहिए। कमला क्या कह रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन कह रहा है कि वीणा जो है कमला के दाईं ओर बैठी है। जी हाँ, कमला के दाईं ओर वीणा बैठी हुई है, ये भी समझ में आ गया। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तिरासी है, चार छात्राएँ एक चौकोर मेज के चारों तरफ बैठी हैं, मंजू अंजू के बाईं ओर तथा बाईं ओर तथा वीणा कमला के दाईं ओर बैठी है। कौन सी दो छात्राएँ आमने सामने बैठी हैं जबकि कमला अंजू के बाईं ओर हैं? तो चलिए इसका फिगर बना लेते हैं। तो देखिए चार छात्राएँ हैं ना टोटल, तो चार छात्राएं, ये चौकोर मेज हो गया। कह रहा है मंजू अंजू के बाईं ओर बैठी है और लास्ट में लाइन कह रहा है कमला जो है अंजू के बाईं ओर है, कमला जो है अंजू के बाईं ओर है, अंजू ये हो गई, तो अंजू का बायां क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कमला हो गया। फिर मंजू जो है अंजू के बाईं ओर बैठी है, मंजू अंजू के और अंजू के बाईं ओर कमला भी बैठी है, यानी कि हाँ यहाँ पे आ जाएगा हमारा मंजू आ जाएगा। बची वीणा, तो वीणा को यहाँ बिठा दो भाई, तीन ही लाइन से क्लियर हो गया। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बताना है कौन सी दो छात्राएँ आमने सामने बैठी हैं, तो कौन सी दो छात्राएँ, वीणा मंजू, तो वीणा मंजू तो यहाँ पे बैठी है ना भैया, ये आमने सामने तो है नहीं। मंजू और अंजू, मंजू अंजू भी तिरछे में बैठी हैं, तो ये भी आमने सामने नहीं होगा। कमला वीणा, कमला वीणा भी ऐसे बैठी हैं, तो ये भी सही नहीं होगा। मंजू और कमला कह रहा है, तो जी हाँ मंजू और कमला जो हैं बिल्कुल आमने सामने बैठी हुई हैं, देख सकते हैं आप फिगर में। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, मंजू और कमला आमने सामने बैठी हैं, ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक दर्पण में देखने से पता चलता है कि एक बजकर तीस मिनट का समय है, बताओ सही समय क्या है। तो मैंने आपको बताया था ना, जब एक बजकर तीस मिनट दिया हो, दर्पण प्रतिबिंब में से एक बजकर ग्यारह बजकर साठ मिनट में से हम घटा देते हैं, तो ग्यारह बजकर साठ में से क्या घटाना है, एक बजकर तीस मिनट घटाना है। तो इसको आप घटाएंगे तो साठ में से तीस गया तीस और ग्यारह से एक गया दस, तो आपका जो आंसर होगा कितना आ जाएगा, दस बजकर तीस मिनट, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। तो अगर किसी घड़ी में एक बजकर तीस मिनट का समय है तो उसमें सही समय क्या हो जाएगा, दस बजकर तीस मिनट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी है, कह रहा है ए बी, ए तथा बी ने एक बिंदु से विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ किया, दोनों पाँच किलोमीटर चलकर अपने दाएँ मुड़े। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा बनाना पड़ेगा, तो चलिए मैं बना के समझा देता हूँ। यहाँ पर क्या समझाना पड़ रहा है भाई, ए ने, ए तथा बी ने एक बिंदु से विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ किया, तो भाई ए और बी हैं एक दूसरे, मान लो यहाँ पर ओ पर ए बी दोनों हैं, तो ए ऊपर गया, ये हमारा ए गया और बी हमारा नीचे आ गया, तो एक ही दिशा से आ रहे हैं भाई। माफ, फिगर थोड़ा सही नहीं बन पा रहा पर समझ जाइएगा।
चालू किया। फिर कह रहा है कि दोनों पाँच किलोमीटर चलकर, मतलब ये भी पाँच है और ये भी पाँच है, दोनों पाँच किलोमीटर चलकर अपने दाएँ मुड़ गए। अगर ये दाएँ मुड़ेगा तो ये आपका इधर दायां हो जाएगा भाई, और ये दाएँ मुड़ेगा तो आपका इसका इधर दायां हो जाएगा। कितना मुड़े? फिर सात किलोमीटर चले भाई, सात ये भी चला, सात ये भी चला। उसके बाद कह रहा है फिर वह उसके बाद दाएँ मुड़े और पाँच किलोमीटर, ये दाएँ मुड़ेगा तो भाई ये तो ऊपर गया और ये दाएँ मुड़ेगा तो ये नीचे आएगा। फिर सात किलोमीटर परिणाम स्वरूप तो अब दोनों कितनी दूरी पर हैं, तो सात ये और सात ये, तो सात और सात मिलकर कितना दूरी हो जाएगा, चौदह किलोमीटर। दोनों अब एक दूसरे से कितने दूरी पर हैं, चौदह किलोमीटर की दूरी पर हैं, यानी कि ऑप्शन तीसरा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, चौदह किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर छियासी है, एक फ़ोटो की ओर संकेत करते हुए विनोद ने कहा यह मेरी पत्नी की माता की एकमात्र पुत्री की पुत्री है। देखो ध्यान से समझो, इसके लिए भी मैं आपको एक वेन डायग्राम बना देता हूँ। एक फ़ोटो की संकेत करते हुए विनोद ने कहा कि यह मेरी पत्नी, तो विनोद की पत्नी हो गई वाइफ, विनोद की वाइफ, पत्नी की माता, पत्नी की माता ये मदर हो गई, पत्नी की माता कहाँ गया भाई, यहाँ मेरी पत्नी की माता की एकमात्र पुत्री, एकमात्र पुत्री तो यही हो जाएगा, एकमात्र पुत्री की पुत्री, इसकी भी डॉटर आ जाएगी, पुत्री है इसकी ये डॉटर आ गई। तो विनोद और इसका क्या संबंध है भाई, बाप और बेटी का संबंध होगा, तो यहाँ पर पिता हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, पिता का संबंध है उस लड़की से, फोटो वाली लड़की से किसका संबंध है, पिता का संबंध है। सत्तासी है भाई, यदि किसी माह की तेईसवीं तारीख को रविवार है तो सब दो सप्ताह और चार दिन पहले कौन सा दिन था। यदि किसी माह की तेईसवीं तारीख को रविवार है तो दो सप्ताह, दो सप्ताह पहले तो भाई देखो तेईसवीं तारीख से मतलब ही नहीं है, दो सप्ताह पहले भी रविवार होगा, क्योंकि एक सप्ताह में उतने दिन दिन फिर से रिपीट हो जाता है। तो दो सप्ताह में कितने दिन हो जाएगा, दो सप्ताह पहले भी रविवार रहा होगा, तो रविवार से चार दिन पहले कौन सा दिन आता है भाई, रविवार से चार दिन पहले क्या आता है, बुधवार ही तो आता है ना, क्योंकि बुध बीफे बीफे शुक्र शनि और रवि, तो रविवार से चार दिन पहले क्या आता है, बुधवार आता है, तो यानी कि ऑप्शन सी, ऑप्शन तीसरा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। यही याद रखना कि हर सप्ताह में वही डेट रिपीट होती रहती है। अगला क्वेश्चन है अट्ठासी नंबर कह रहा है एक 18 सेंटीमीटर छोटे घन से यदि 3 सेंटीमीटर के छोटे छोटे घन बनाए जाएं तो कुल कितने घन बनेंगे। कुछ नहीं करना है, अट्ठारह बटे तीन करो कितना आ जाएगा छः, इसी का कर दो क्यूब तो कितना आ जाएगा छः छः छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, समझ गए। अट्ठारह बटे तीन करो, काटो तीन छः अट्ठारह, जो भी चीज़ आए उसको क्या कर दो, तो उसका क्यूब कर दो, आगे आपका 216। जैसे यहाँ पर 18 के स्थान पे मान लो 4 होता और इसको 2 सेंटीमीटर बनाता तो चार बटे दो करते तो दो दूनी चार, तो दो का क्यूब करते थे आपका 8 आ जाता। तो इसी तरह आप इस क्वेश्चन को लगाते हैं। मैं घन के ऊपर जल्दी एक अच्छा से वीडियो प्रोवाइड करने वाला हूँ, दिक्कत टेंशन बिल्कुल मत लो, सारे चैप्टर आपके क्लियर करवा दूंगा।
भाई ये जो आखिरी क्वेश्चन है ये पासा का क्वेश्चन है। देखिए पासा का क्वेश्चन क्या है, नीचे एक पासे, पासे में करवा चुका हूँ आपको, नीचे एक पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासे के अंक दो के विपरीत बताना है। भाई दो के विपरीत बताना है। देखो दो हमारा यहाँ भी है, दो हमारा यहाँ भी है। अगर देखा जाए दो और दो यहाँ पर ही है और एक और यहाँ पर तीन और तीन कॉमन है, तीन और तीन, दो और तीन कॉमन है, तो इस वाले से तो हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं। इसके अलावा दो कहाँ पे है हमारा, दो यहाँ पर है, दो कहाँ पर है, यहाँ पर है। दो के साथ क्या है, चार और छः है, क्या है, चार और छः है। और यहाँ पर देखा जाए जो चार हमने बोला था ना कि दो के साथ जो चीज़ें होती हैं अगले भी, भी देखो वहाँ पे कॉमन है, तो यहाँ पर भी दो और चार कॉमन है। ध्यान से देखो, तो यहाँ से इस क्वेश्चन को इस तरह से आप नहीं लगा सकते हो। इस क्वेश्चन को लगाने का सबसे सिंपल फंडा क्या है, देखो मैं अच्छे से समझाता हूँ आपको। देखो ध्यान से देखो, आपको सारे मतलब दो के विपरीत ही नहीं, तीन के, चार के, पाँच के, सबके विपरीत समझ में आ जाएगा। देखो इन दोनों पासा की अगर हम बात करें तो इन दोनों पासा में क्या क्या कॉमन है, एक तीन यहाँ, यहाँ पर देखिए दो और तीन है, दो और तीन है, दो और तीन, दो और तीन कट गया, एक के विपरीत क्या आ गया, चार आ गया। समझ में आ गया, एक के विपरीत क्या आ गया, चार आ गया। समझ गए। अगर हम इस पासा की बात करें, या सॉरी इस पहले वाले पासा की बात करें और इस पासा की बात करें तो दो चार, दो चार कॉमन है, तो तीन के विपरीत क्या आ गया, तीन के विपरीत आ गया आपका छः। तो भाई तीन के विपरीत छः, एक के विपरीत चार, तो बताइए दो के विपरीत क्या होगा, दो के विपरीत भाई हमारा क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। सिंपल सा फंडा था ना, जब तीन के पीछे छः है, एक के पीछे चार है, तो दो के पीछे क्या आएगा, पाँच ही तो आएगा ना। तो यहाँ पर इसका मतलब है ऑप्शन नंबर तीसरा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। एक आखिरी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नब्बे, और ये पढ़ लीजिए अच्छे से। तो आपको बताना है, इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिए। अंग्रेजी वर्णमाला के प्रत्येक अक्षर को यदि वर्णमाला के उसके क्रम के समान मूल्य दिया जाए तो निम्नलिखित में से किसके सभी अक्षरों के मूल्यों का योग सर्वाधिक होगा। तो आपको कमेंट करके बताना है इसमें कौन सा आंसर सही होगा। तो देखते हैं सबसे पहले कमेंट कौन, कौन करता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और इसी तरह के आप रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर सुझाव दीजिएगा कि मैं और क्या इंप्रूवमेंट कर सकता हूँ और क्या चीज़ आपके लिए ला सकता हूँ। सो गाइस अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे telegram group से जुड़ सकते हैं।